हैलो दोस्तो आपको सोगत अपने यूटीब चैनल एबिस क्लासेश पे और दोस्तो आज बात करने वाले हैं टोल्थ कमिस्टी स्टार्ट हो चुकी है ठोस प्रावस्ता अध्या एक चैप्टर फस्ट पढ़ेंगे अपन तो इसमें सबसे पहले पढ़ेंगे देखिए ठोस प ठोस कहला तक है पदार्त की वयवस्ता जिसमें गटक है आपस में अधिक्तम बल से अकरसित किये रहते हैं मतलब कि उनके पास पास बहुत ज़्यादा बल से खीचे होते हैं अब आप लोगों को मैं पूरा का पूरा इसमें समझाने बाला हूँ तो आप लोग पूरा देख ठोस समझा देता हूं तो ठोस को यहां पर देखिए मालेज यह जैसा बना हुआ है ठीक है यहां पर ठोस में क्या होगा कि एकदम से जो कंड होंगे बहुत पास पास होते हैं एक दूसरे से खीचे होता है इसलिए ठोस होता है और द्रौ में क्या होता है कि थोड़ा सा दू दूर दूर होते हैं तो इस प्रकार से यह वाज जाता है ठोस द्रॉग गैस तो मदलब इसका जो आकरसन बल ज्यादा होता है इसलिए पास-पास होते हैं ठीक है उस चीज को यहाँ पे समझना है तो यह ठोस में क्या कहलाता है पदार्थ की वह बस था जिसमें घटक आपस मे अधिक तंबल से अकरसित किये रहते हैं इसके बाद चलते है ठोस ठोस को समझते हैं ठोस दो प्रकार के होते हैं क्रिस्टली ठोस और अक्रिस्टली ठोस अब इनके अंदर भी बहुत सारे प्रकार हैं उनको भी समझेंगे क्रिस्टली ठोस क्या है यह चीज आप लोग तो मतलब हमारा बना है कि हम इस रस्ते से जाएंगे तो यहां तक जाएंगे तो उसी प्रकार ऐसे परमाडू या आयन या अडू आपस में एक दूसरे से ऐसे जुड़े रहते कि उनका फिक्स है कि वहीं पर जुड़ेंगे दूसरे जगह नहीं जुड़ सकते तो नीमित देखिए इनके बीच प्रवल बल प्रवल आकरसन बल लगता है यहां पर मैं बता चुका हूँ कि देखिए यदि नीमित रूप से रहेंगे या फिर देखिए सबसे सिंपल समझिए कि यदि परिवार में पांच भाई है तो पांचों भाई है तो उनको तोड़ने में कोई भी नहीं तोड़ सकता है इसलिए प्रवल रहते हैं लेकिन दोनों मतलब किसी में मदवेद हो जाता है तो छोड़ सकते हैं इसलिए उनको तोड़ना असान हो जाता है तो इनके बीच प्रवल बल आकरसन बल रहता है ठीक है इसके बाद इसमें देखिए कौन कौन से बल काम करते है बांडर बाल बाल एक दो ग्यारमी में पढ़ाया था बांडर बाल बाल ठीक है तो वो है इसके बाद दूइद्रूब दूइद्रूब आकरशन बाल हाइडरोजन बंद मतलब एक जो अडू है आके हाइडरोजन दूसरे परमाडू के हाइडरोजन सहयों करता है तो token सबस्क्राइब में है। संरचना देखे होंगे यदि नहीं देखे होंगे तो आगे देख लें क्योंकि आपके चैप्टर आपके बुक में है हीरा की संरचना हो जाएगा पोटेसियम नाइटरेट आयोडीन बर्फ हो जाएगा के सील हो जाएगा ठीक है मैंगनेसियम ऑक्साइड हो जाएगा और यहा तक आप लोग का ये क्रिस्टली ठोस हो जाएगा इसके बाद है अपना अक्रिस्टली ठोस क्या देखिए अप लोग को PDF से ये तो कॉंटेक्ट कीजिए परसनल आप लोग को PDF मिल जाया करेगा टेलीग्राम में जाके ज़ॉइन कर सकते हैं ऐसे ठोस जिनमें गटक अनियमित रूप से जुड़े होते हैं, मतलब नियमित रूप से नहीं जुड़ेते हैं, अनियमित रूप से जुड़ेते हैं, देखे स्वाट में समझे ए आवासी ठोस होते हैं, अता ठोस के सभी लक्षडों को फालो नहीं करते हैं, कुछ गुडों में भर देते हैं हाबा भर देते हैं तो संपीडन उसमें संपीडन का गुड़ होता है इसलिए प्रसार हो जाता है ठीक उसी प्रकार है इनका गलना के निश्चित नहीं होता है यह चीज आप लोग जाने लिए क्योंकि निश्चित ठोस जो क्रिस्टली है उनका ठोस होता है इनका निश्चित नहीं होता है इसके बाद उदारन इसका समझे काच हो गया, सिलका हो गया, प्लास्टिक, रेपेरिंग, रवर, पॉलित्रे, टेफलान हो गया, सेलोफेन हो गया, प्लास्टिक, पॉलि बिनायल, कलोराइड हो गया, फाइवर हो गया, गलास हो गया इन सबी को आप लोग टुल्ट में अपने आगे कमिश्टी में पढ़ेंगे इसको पूरा का पूरा क्या है PVC, क्या है सेलोफोन, क्या है टेफलॉन, प्लास्टिक ये सब चीज, पॉली बिनाल कुलोराइट पूरा चीज पढ़ेंगे आप लोग ठीक है इन केबल आप लोग के लिए ट्रेलर है, क्योंकि कोशन आता है अक्रिष्टिली ठोस्की से कहते हैं, और इसके उपयोग लिखिये तो यहाँ पर उपयोग बताया गया है, कि अपयोग क्या है, प्लेट ग्लास या कप बनाने में, क्योंकि कप देखे हो कुछ लोग गावं बो आप लोग लेंस पढ़ेंगे उसमें बतायए जाएगा कि यह जो लेंस हैं अक्रिस्टली ठोस होते हैं तो वहां पे आप लोग को बनना चाहिए कि अक्रिस्टली ठोस आखीर हाई क्या चीज़ तम न जाके आप लोग उसे बनेगा कि लेंस इस तरह बना होगा mind में कोस्चन तो यहां तक आप लोग का यह पूरा क्लियर हो जाएगा और यह पूरा समझ में आया होगा और यह कृस्टली ठोस तो यहां पे आप लोगों का ठोस जिनके अब परमाड अडू या आएन आपस ने वितरुप से जुड़े होते हैं तो इनका यह गुढ हो जाएगा और इधर भी गुड है इसका और ये उप्योग भी है तो ये पूरा आप लोगों का आई होप समझ आयोगा नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे इसके आगे का कोश्चन अपने लोग कम्पलीट करेंगे ठीक है तो आई होप ये चार नंबर का कोश्चन आप लोग कह दियाता है एक से अपनको पढ़ाई करना 95 प्लस लानना है मैं लास्ट तक है अदि आप लोग जुड़े रहेंगे तो जरूर एक दिन न एक दिन जरूर आएगा 95 प्लस परसेंट तो और फिजिक्स स्टार्ट है फिजिक्स का एक चैप्टर लास्ट चल रहा है बस दूसरे चैप्टर आके वहां पर देखिए पढ़ाई किजिए मिलते हैं